हाई गाईज तो आज हम इंडियान एक स्पेस के 3rd जुलाइक एडिशन पर डिटेल एनलिसिस करेंगे इसमें क्या इंपोर्टेंट है क्या इंपोर्टेंट नहीं है कौन सी न्यूज जो इंपोर्टेंट न्यूज है उसको मैंने हाईलाइट इसमें कर दिया है I hope यह सब वीडियोस आपको काफी जादा useful हो रही होंगी students का काफी positive response भी आ रहा है इस वीडियोस का पूरा फायदा उठाने के लिए मैं आप सभी को यही बोलूँगा कि इन वीडियोस को पूरा देखें और उसके बाद अपने आप अपने newspaper में भी highlight करने की कोशिश करें और आप जैदी Indian Express के लावर को यह और newspaper पढ़ रहे हैं तो उसमें भी आप highlight करके institute की ID पे mail कर सकते हो या comment कर सकते हो उस पर आपको हम आपको response दे देंगे कि आपने कितना सही mark कर रहे हो कितना सही mark नहीं कर रहे हो ठीक है तो आप आए हो तो आप लोग इन वीडियोस का पू एलियन मेरियन्स विल फेस प्रॉब एट होम ठीक है बिसिकल यह जो हाइलेटिड वर्जिन है इस पर हम बाद में आएंगे पहले इसके second place पर चलते हैं यह केस आप सभी लोग को पता होना चाहिए 2012 में एक एक केस हुआ था एन्रीका लैक्सी इंसिडेंट जिसमें जो इट उन दोनों फिसर्मेन की उपर शूटिंग कर दी थी फाइरिंग कर दी थी जिसके तहत उन दोनों की मृति हो गई थी ठीक है उसके बाद इंडियन अथरेटीज ने इन दोनों को बंदी बना लिया था ठीक है जिसमें से एक 2014 में वापिस इटली चला गया था और दूसर 2016 मे इटली चला गया था ठीक है उसके बाद इटली ने बेसिकली इसको थोड़ा सा जूम कर लेते हैं उसके बाद इटली ने इंटरनेशनल ट्रिब्यूनल फॉर लॉव ऑफ दसी के तहत 2015 में अप्रोच करा ठीक है क्योंकि इटली का बेसिकली कहना था कि यह जो दोनों आफिस आता था ठीकि क्योंकि वो जो क्योंकि जितनी भी वो पूरा केस हुआ था जो इंसिडेंट हुआ था वो इंडिया के टरिटोरियल वाटर के अंदर हुआ था तो इंडिया का कहना यह था कि जब जो चीज हमारे टरिटोरियल वाटर के अंदर हुई है तो वो हमारे हमारी ज बिखा देता हूं है, first page में है, ये news, convention of the law of c, इसके तहप जो भी किसी भी country, जो का इस convention के member है, countries है, यदि उनके officer इस कानून के तहप काम कर रहे हैं, तो उनको किसी भी arrest, कोई भी country उसको arrest नहीं कर सकती है, उनके पास diplomatic immunity होती है, तो finally इस case में judgment आया है, permanent court of arbitration का, जिसमें उनो ने बोला है कि इटली की डिमांड सही है और इन दोनों को अब इटली की कोड्स में इनके ऊपर सुनवाई की जाहेगी भारत इनके ऊपर सुनवाई नहीं कर सकता है ठीकेश? यह पूरा डिसीजन आया है यह इनडियन इटली जब भी हम इंडिया उरोपें क्या relations पढ़ते हैं उसके अंदर जब हमें इटली के लिए कुछ मेंशन करना होता है तो यह negative point है इंडिया और इटली के लिए ठीक है उसका आप लिख सकते हो उसके बाद यह है कि citing defense of borders government के लिए purchase of this this point is also important देखो जो news है ना इसमें basically three points हम decode करेंगे पहला point है कि जो हमारे defense acquisition minister acquisition council के चेर men होते हैं जो कि defense minister होते हैं उन्होंने बोला है कि उन्होंने basically allow कर दिया है कि हम लगबा 31,000 करोड के sorry 38,000 करोड के weapons missiles इन सब को खरीदेंगे ठीक है कुछ हम चाइना से का सॉरी कुछ हम रश्या से खरीदेंगे और कुछ हम खुद बनाएंगे ठीक है तो तीन point first point है कि जो उन्होंने statement दिया उन्होंने जो reason दिया इन सब चीजों को खरीदने का वो first point है कि जो current situation चल रही है उस current situation में हमें हमारी armed forces को strengthen यानि मजबूत बनाने की जोरत है ताकि वो हमारे borders की रक्षा ज्यादा अच्छी तरीके से कर सकें तो यह एक directly message है चाइना और पाकिस्तान के लिए कि इंडिया भी अपनी army को और ज्यादा strong बनाने के लिए तयार है वो किसी भी situation के लिए ready है तो हमें जहां भी लिखना है जैसे हमारा कोई भी answer आता है जिसमें हमें लिखना है कि इंडिया का क्या response था चाइना के खिलाफ जिसमें हम economic genius design and development ठीक है ये इंडियान इंडिस्ट्री में से 38,000 करोड में से 31,000 करोड हमारा जो domestically produce होगा ठीक है domestically produce होगा इसके second page पर आ जाओ ठीक है domestically produce होगा MSME को हम participate कराएंगे इसमें और लगबग जो पूरा project की cost है उसका 80% हमारे भारत के अंदर produce होगा तो इससे हमारा आत्म निर्बर भारत भी promote होगा जैसे कि हम pinaka ammunitions हो गया या फिर long attack land at long range land attack cruise missiles हो गए अस्तरा missiles हो गए ये सब हम indigeniously MSME के थुरू बनाएंगे DRDO in MSME को help करेगा इन सब चीज़ों के लिए ठीक है तो आपको ये पता होना चाहिए pinaka missiles क्या है basically ये land attack missile systems क्या है अस्तरा missiles क्या है ठीक है ये आप google करना वहापर आपको मिल जाएगा राइट इसके बाद हमारे जो important news है ये कुछ important नहीं है इसमें ऐसा ठीक है ये digital strike to protect data basically जो आपका Chinese apps को ban करा गया है उस पर जो हमारे रवी शंकर प्रशाद है उन्होंने basically इसको एक digital strike का नाम दे दिया है हाला कि अगेन ये important नहीं है और exam point of view के लिए then yes ये वाला point important है जहां भी हमें environment impact assessment जो हमारे paper three का part होता है हमें लिखना है अगर वहाँ पे तो हम उसमें mention कर सकते हैं ऐसे cases जी कि इस पूरे case में क्या है कि जो center का national board of wildlife होता है जिसको जिसका chairman को होता है प्राइम मिनिस्टर होता है उन्होंने कोई decision लिया है कि जो गोगा का भगवान महावीर wildlife century park है वहाँ से तीन project बनाए जाएंगे पहला project है कि railway line वहाँ से पास होगी दूसरा है कि वहाँ पे जो NH4 national highway 4 होता है उसका उसका चौरी करन उसका चौरी करन होगा वहाँ पे पूरा उसको ठीक है जैन उसके बाद वहाँ पे एक electricity line भी बनाए जाएगी तो इसमें जो गोगा स्टेट क्या है wildlife protection act के तहत एक बनेगा national board for wildlife और हर स्टेट में होगा एक state board for wildlife national board of wildlife का चेर्मन होगा आपका प्राइम मिनिस्टर और स्टेट बोर्ड वाइड लाइफ का प्रेजिदेंट होगा आप चेर्मन होगा आपका स्टेट का चीफ मिनिस्टर तो इसमें state board of wildlife के जो main members ने गोगा के जो main environmentalist उनका कहना है कि national board of wildlife ने हमसे यह चीज़ डिसकर्स करी ही नहीं और हमसे बिना डिसकर्स करें इस चीज़ का permission दे दिया है तो आप यहां पर यह examples कोट करोगे कि environment impact assessment को यदि हमें ज्यादा effective बनाना है तो हमें उसको मोर उसको हमें ज्यादा सज्यादा समावेसी बनाना होगा ज्यादा सज्यादा उसको हमें inclusive बनाना होगा तो आप यह example code कर सकते हो इसके लावा भगवान महावीर wildlife century यह आपको याद रखना है कहाँ पर है गोवा में है इसका page 2 में भी कुछ important news है तो थोड़ा सा आपको यहाँ पर याद रखना है कि यह जो projects है basically environmentalist है उनका कहना है यहाँ पर कि इससे क्या क्या हो सकता है जैसे यह क्या कर सकता है fragmentation of important wildlife refuse मतलब जो wildlife corridors है उनको उनको fragment कर सकता है उनको रास्ते तोड़ सकता है एक disturbance ला सकता है उनके रास्तों में ठीक है ecological ecosystem process में disturbance हो सकती है soil quality degrade करेंगे deplete aquatic reservoirs ठीक है then yes यह वाला important point है इसमें कि जो हमारा आपको कहीं भी suggestion लिखना होगा तो आप suggestion लिखोगे कि कोई भी अगर environment impact assessment किया जाता है तो हमें wildlife protection act के section 29 और 35 को दिमाग में रखना जरूरी है ताकि क्योंकि यह जोनों एक्ट यह जो दोनों कानून है wildlife protection act के ठीक है यह basically focus करते हैं कि कोई भी developmental project हो उसका main focus हमेशा wildlife wildlife का development होना चाहिए wildlife की protection होनी चाहिए ठीक है उस project से wildlife को कुछ ना कुछ फाइदा होना चाहिए तब भी उसको allow करने की permission मिलनी चाहिए उस project को ठीक है then इसमें और कुछ important नहीं है then ठीक है यह हो गया first second page then नीचे आजाओ इसमें third page दिली का local page है इसमें कहाँ सब कोरोना और वहां की local है कुछ काम का नहीं है इसमें आज ठीक है then नीचे आओ इसमें private operators की हम already बात कर चुके हैं इसमें हाँ यह कुछ important point है कि जो उन्होंने फाइदा बताया है फाइदा यह बताया है कि हमें जब privatization करने से एक तो ट्रेनों की punctuality काफी ज़्यादा improve हो जाएगी और जो quality of food service है या जो quality of coaches cleanliness से सब improve हो जाएगी सब common benefits है आप सबको पता है इसमें कुछ भी जादा important नहीं है position ने बोला है कि इससे बहुत सारे गरीब लोगों की नौकरी जाएगी और जो हमारे भारती गरीब दोस्त हैं उन गरीब लोग है migrants है railway उनका travel करने का एक लौता जरिया है ठीक है तो railway उसको छीन रही है उससे ठीक है इसमें नीचे आ जाओ आप यस यह वाला थोड़ा सा national park आप लोग याद रखना मॉलम national park यह important है यह पूछ सकते हैं कॉंसे state में लाए करता है तो यह बेंगलोरू bad crisis क्या है और यह तबलीगी जमात का क्या issue चल रहा है ठीक है यह one day news है हमें इसमें ज्यादा deep में नहीं जाना है क्योंकि UPSC में पूछा नहीं जाएगा तो बहुत सारी ऐसी news होंगी जो आपको important लगेंगी बट वह important नहीं है focus उनी news पर करो जो news काफी time से newspaper में आ रही है ठीक है आज इस पर बहुत बड़ा issue चल रहा है कुछ दैसे वाली news है यह one time news है but important है mains में आप कहीं भी use कर सकते हो कि जो हमारा Central Public Works Department है जो Ministry of Housing के तहट आता है Ministry of Housing and Urban Affairs के तहट आता है उसने 1993 में बैन लगाया था कि हम जितने भी construction वर्क है उसमें timber का इस्तमाल नहीं कर सकते हैं पर अभी उसने यह बैन हटा दिया है तो आप आपको इसका benefits पता होना चाहिए benefits क्या है सबसे पहले तो कि यह एक वूड बेस है इसके साथ साथ large scale employment create होगा farmers जो कि उनकी जमीन बंजर पड़ी है या फिर जो यूज नहीं हो रही है वहाँ पे वह अपना पेड़ बगारा होगाना शुरू कर देंगे अब क्योंकि एक डिमांड क्रियेट होगी तो उसका भी एक market basically farmers को एक additional income provide करेगा यह ठीक है दूसरा benefit है कि wood एक versatile renewable construction material है जिसकी life cycle economic cost काफी ज्यादा कम होती है as compared to cement and other construction material next benefit आपका ही है कि जो हमारा UNFCC में national determined contribution target है जिसके जो target हमने रखा है कि हम 2030 तक लगबग 2.5 से 3 billion metric ton of CO2 equivalent मतलब अपना हम paid पौदे इतने बढ़ाएंगे ताकि हम additional 2.5 से 3 million ton CO2 को absorb कर सके तो वो इसमें भी हमारी मदद करेगा ठीक है basically ऐसे news आपको environment के paper में GS paper 3 में आपको काम आएगी जिसमें आप economy में भी बता सकते हो कि हमारी government ने economy को promote करने के लिए क्या किया है और क्या नहीं किया है ठीक है then यह point है रशिया में जो अभी flavor side चल रहा था ठीक है के फिछले साथ दिनों से उसमें पुटिन को पुरा जो हमारा इसका प्राइम मिनिस्टर कर दिया है ठीक है मतलब वो 2024 में जो उसका tenure खतम होने वाला उसके बाद वो अगले अगले 12 साल तक भी बिना vote के प्राइम मिनिस्टर रह सकता है तो यह उनके समविदान में एक change आय है ठीक है अभी जो पाकिस्तान में कराची में बॉम विस्पोर्ट हुआ है उसमें पाकिस्तान ने बेसिकली इंडिया के ऊपर ब्लेम डाला है कि इंडिया ने कराया है तो जो यह statement है वो इस statement को UNSC में condemn कराना चाहता था इस UNSC के मेंबर्स के द्वारा पास कराना चाहता था पर इस statement को US और जर्मनी ने दो बार रोग दिया है ठीक है में रीजन यह है कि सबसे पहले बोलना चाहिए कि इसके साथ जो पाकिस्तान की प्राइम मिनिस्टर है मिस्टर इम्रान उन्होंने अलकाइदा को भी मार्शियर मतलब सहीद घोशित किया था ठीक है तो इसके दो सबसे पहले है कि आप एक आतंगबादी को सही द्गोशित कर रहे हो और दूसरा है आप इंडिया के ओपर इल्जाम लगा रहे हो तो यह देखा जाए तो यह काफी इंडिया के लिए का डिप्लोमेटिक जीत है और आप इसको इंडियन फॉरण पॉलिसी में लिख सकते हो क कि यह हमारी इंडियन फॉरण पॉलिसी जो डिप्लोमेसी हो काफी जाद है स्ट्रॉंग है ठीक है और इसका यह एक्जामपल आप कोड कर सकते हो ठीक है नेक्स्ट इंपॉर्टेंट नीज है आपकी वेस्ट बैंक वेस्ट बैंक जो की पैलेस्टाइन और इस्राइल के बी भी तीसरे देश को इंटरफियर नहीं करना चाहिए यह एक बाइलेटरल इशू है और दोनों देशों को आपस में बैटके बात कर लेनी चाहिए इसके लिए रिगार्डिंग और वो इंडिया हमेशा टू स्टेट सॉलुशन को फेवर करता है ताकि वहां पर पीस यानि श मसने में असानी होगी ठीक है देन उसके बाद contentment zones के उपर है micro contentment zones यह हम बखुत बार discuss कर चुके है बट हाँ इसमें मैंने कुछ important highlight कर दिया है अलाकि UPSC के purpose से important नहीं है बट state services में यह पूछा जा सकता है तो इसको आप सिhr highlighted version को आप पढ़ लेना इसमें ठीक है देन यह हम हम इस पे heparine जो medicine है जिसका 211 प्रतिशत से rate increase हुआ है जो हमने कल भी बात करी थी उसके बारे में एक यह point आया है वो important points मैंने इसमें highlight कर दिये है इसमें जरूर पढ़ लेना कि NPPA National Pharmaceutical जो association है उसको किस कानून के तहत prices को control करने की या prices को emergency condition में बढ़ाने की power दी जाती है तो यह है drugs prices control order 2013 के तहत उसको price बढ़ाने की power दी जाती है तो यह आप highlighted version इसका पढ़ लेना से highlighted version पढ़ लेना ज्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं है इसमें ठीक है जैनि इसकिप कर देना इसमें आज के tutorials में ऐसा कुछ भी नहीं है सब कुछ जो हम already पढ़ते हा रहे हैं कि India China क को कैसे tackle करना चाहिए यह सब ही है इसमें बिल्कुल important नहीं है आज के opinions आप easily इनको skip कर सकते हो ठीक है इसमें और कुछ important नहीं है नीचे आजाओ इसमें यह हमने बात कर लिया है बेसिकली जब जब United Kingdom ने बोला कि जो भी यॉंग कॉंग कोंग के रेजिडेंट्स जो चाइना के कानून के तहट arrest किये जाएंगे वह easily United Kingdom में आ सकते हैं उनको यहां पर वीजा में कोई problem नहीं होगी वह यहां रहे भी सकते हैं और वह यहां पर काम भी कर सकते हैं ठीक है तो इस पर चाइना ने strong reaction दिया है जिसके बाद Australia ने भी यह बोल दि है उससे election लणनी जुरत नहीं पड़ेगी हाला कि opposition party ने इसको oppose करा है कि यह democracy के अगेंस्ट है एक यह representative government के अगेंस्ट है ठीक है यहां पर यह point बहुत important है कुछ की रश जो या Iran की जो centrifuge होते हैं यानि जहां पर वो अपना nuclear uranium को basically pure करता है ठीक है साफ करता है ताकि उसको अल यह blast कैसे हुआ है कि किसी ने कराया है या फिर महाँ पर कोई technical problem की वज़े से blast हुआ है अच्छा थोड़ा सा याद रखना है UPSC में important cities भी पूछी जाती है पूछा जाता है यह city कौन सी country में इस्तित है तो यह Natanj important city है इसको नाम याद रखना है इरान में एक important city है और काफ 2009 में basically 2019-10 में इरान की जो cyber इरान के जो आपके uranium यानि जो uranium facilities है आप जहां पर वो uranium pure करता है महाँ आप एक cyber attack कराया था और यह cyber attack अभी तक का सबसे बड़ा cyber attack था जिसमें उसने इरान के लगबग 1000 centrifuges को destroy कर दिया था ठीक है इन यह इंडिया इंडियन के उपर important है जो इंडि स्री लंका में eastern container terminal बना रहा है उसको हांके जो trade union उसने उसको अपोस करा है ठीक है तो यह आपको इंडिया स्री लंका के international relations में पता होना चाहिए then हम इस पर already बात कर चुके हैं कि 14% compensation को लेके कि अगर हमारा GST 14% compensation से भी कमा रहा है तो आप states को compensate कैसे करोगे इस पर debate होने वाली अभी GST council की meeting होगी उसमें यह point discuss होगा इसके लाबा जो non-BJP government वाली states उन्होंने demand करा है कि जो vice president की chair खाली पड़िया GST council में उसमें non-BJP व security bond important हो जाता है कहीं भी आगर आपको suggest करना है कोई innovative तरीका आपको बताना है कि कैसे हम जो हमारे contracts हैं जो contracts पूरे नहीं हो पाते हैं जिससे सरकार को भी नुकसान होता है और जो contractor है उसको भी नुकसान होता है तो उस चीज़ से कैसा बचा जाए तो उस case में आप security bond को explain करोग basically contractor जो contractor है जो contract दे रहा है और एक जो इन दोनों के बीच में एक insurance company आ रही है वो इन तीनों के बीच में sign होता है कि यदि किसी वज़े से contract पूरा नहीं हो पाता और दोनों party में से भी किसी अगर एक party को भी नुकसान होता है तो वो दूसरी party पे claim कर सकता है ठीक है और जो claim कर करेगा वो जो तीसरी जो बीच में जो party है जो insurance party है वो claim वो party pay करेगी यदि वो claim सही होता है तो और obviously इस return में जो contractor है उसको premium भी देना होगा insurance company को अभी तक हम surety bond का इस्तमाल नहीं करते हैं बट हम इसको surety bond को हम इस्तमाल अब करने के लिए surety bond को इस्तमाल करने के लिए यह debate start हुई है ठीक है यह कुछ data है कि imports from china has declined from 2019-20 में china से जो हमारा import आ रहा है वो decline हुआ है जिससे हमारा trade deficit भी खत कम हो गया है लगबग 48.66 billion रह गया है हमारा जो china को जो exports है ना वो लगबग 16.6 billion का है और जो import 65 billion का है जिससे हमारा overall यह सब data आप लोग देख लेना ठीक है इसको join then उसके बाद ठीक है यही सब इसमें important news है इसमें और कुछ ज़्यादा important नहीं आज के paper में ठीक है but इन सबके notes जरूर बना लेना ठीक है और किसी को कोई भी doubt हो वो comment कर सकता है या mail कर सकता है thank you झाल कर सकता है